जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का शिक्षक परिवार GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। दोस्तों, अभी ctet 2022 के एग्जाम में आपके पास 80 से 85 दिन का समय मात्र बचा हुआ है। इसी में आपको नोटिफिकेशन के तहत फॉर्म भी भरना है, एडमिट कार्ड भी निकलवाना है और फॉर्म भरने के बाद आपको बढ़िया सी तैयारी करनी है जिसमें 5 सब्जेक्ट आपको पढ़ने पड़ेंगे। एक बहुत ज़बरदस्त यहाँ पर न्यूज़ आ रही है कि ऑनलाइन या पेपर होगा या ऑफलाइन होगा, क्योंकि पिछला जो एडिशन है, 15वां एडिशन हुआ है ctet का, वो ऑनलाइन शुरू हुआ है। फीस क्या रहेगी जो हम पढ़ाने वाले हैं, बच्चों का कहना है कि सर क्या फीस भी इस बार रहने वाली है और कितनी रहेगी अगर हमें मास्टर और मास्टराइन बनना है। तो समझिएगा, सबसे पहले, उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि फीस जो है 2017 से मैं लगातार आपको शिक्षक और शिक्षिका बनाते आ रहा हूं। 3 मिलियन से भी ज़्यादा बच्चे हैं। फीस जो है इस बार ctet की हमारे पास 0 रुपए ही रहने वाली है, यानी ये आजीवन रहेगी। हम कोई भी बैच ला रहे हैं, निःशुल्क बैच ही ला रहे हैं और हमेशा लाते रहेंगे। सबसे पहला पॉइंट जो आ रहा है, बच्चे अफवाहों में घिरे रहते हैं, तो सबसे पहली मैं बात बता देता हूं, फॉर्म कब पड़ेगा, नोटिफिकेशन कब आ रहा है, एग्जाम डेट क्या रहेगी, सब कुछ जान लीजिएगा, ठीक है। तो देखिएगा दोस्तों, नए बच्चे इस बार भी ध्यान दें कि हर बहन हर भाई, जो भी हमारी बहन है, हमारा भाई है, गृहिणी है, किसी भी सेमेस्टर एग्जाम में अगर दे रहे हैं एग्जाम तो वो मान्य होगा, इसलिए तैयारी तगड़ी कर देना शुरू कर दीजिए, चाहे भले ही आप फर्स्ट सेमेस्टर में ही क्यों ना हो। देखिए ctet का जो आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलता है वो आपको अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर ही जाना है। वहां पर आपको साफ-साफ ये बताया गया था, अभी थोड़े दिन पहले नोटिफिकेशन जब आया था उसमें कहा गया कि 16वां संस्करण जो कराएंगे वो हमारा जो संस्करण होगा वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, यानी साफ-साफ लिखा है कि कंप्यूटर आधारित टेस्ट होगा और सीबीटी का मतलब ही होता है कि ऑनलाइन पेपर होगा। केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा की अगर डेट अगर देखा जाए, मंथ कब है, तो दिसंबर 2022 में है, ये साफ-साफ लिखा हुआ है। तो ये अफवाहों में क्यों घिरे रहते हो? हम तो आपको क्लास देते हैं और क्लास के बाद आप ये सोचते हो कि अरे पेपर ऑफलाइन होगा ऑनलाइन होगा, इसमें चक्कर ना काटो, 80 दिन मात्र आपके पास बचे हुए हैं। दूसरी बात मैं आपको बता देता हूं कि निःशुल्क बैच है, इसलिए पहली बार अगर आपको यहां पर विजिट करने का मौका मिला है, लाखों बहनें लाखों भाई शिक्षक शिक्षिका बन चुके हैं विद्यालय में। अगला नंबर आपका, सब्सक्राइब कर लो, कैसे मिलेगा कोर्स ये भी जान लेते हैं। देखिए, मैं उससे पहले मैं आपको बता देता हूं नोटिफिकेशन कब है, फॉर्म कब है। उससे पहले एक चीज मैं आपको बता देता हूं कि फॉर्म के लिए आप चिंता ना करें, एग्जाम तो आपका कंफर्म है कि एग्जाम दिसंबर में होगा, ये ctet ने खुद कह दिया है। 16वां एडिशन दिसंबर में होगा और वो कौन सी तारीख में होगा मैं आपको बता देता हूं, ये 10 तारीख से 16 तारीख के बीच में हमेशा शुरू होता है दिसंबर का एग्जाम, तो ये आपको दिमाग में बैठा लेना है। ऑनलाइन परीक्षा होगी, मान लो किसी भी कारणवश वो ऑफलाइन परीक्षा कर देते हैं, ये तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। ऑफलाइन परीक्षा बच्चों के लिए बहुत आसान होती है, कैसी होती है जरा कमेंट करके बताइए। दूसरी बात, नोटिफिकेशन कब, एग्जाम फॉर्म कब, उससे पहले जानने, जानना है कि भाई जो बच्चे तैयारी करना चाहते हैं फ्री में, जिन बच्चों को बहुत सटीक मैटर चाहिए, ctet में जो आता है वही, क्योंकि ctet का जो सिलेबस होता है बहुत अलग तरीके से डेकोरेट है। ctet को वही पढ़ना है, यूपी टेट और एमपी टेट वगैरह इनको देखा जाए तो उनमें थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिलता है। ctet बहुत अलग है। ctet को पढ़ने के लिए मैंने कुछ प्लेलिस्ट बना दी हैं जिसमें पांचों सब्जेक्ट को बहुत अच्छी तरीके से कुछ प्लेलिस्ट हमने मेंटेन कर दी, जैसे बाल विकास के प्रीवियस ईयर पेपर, एनवायरनमेंट को देखा जाए, बाल विकास को देखा जाए, मैथमेटिक्स को पूरी तरीके से शिद्दत के साथ जिनको कतई नहीं आती उनके भी 25 से 26 नंबर 30 में आएंगे। और हर बहन हर भाई ये करके दिखाता है, कतई नहीं आती। कुछ ऐसे ट्रिप्स, टिप्स और ट्रिक्स हम यूज कराते हैं ctet में जो एग्जाम को एकदम से फोड़ देते हैं। इसलिए गलती ना करें, चैनल छूट ना जाए आपका, ईमानदारी से चैनल को सिलेक्शन के लिए ईमानदारी से सब्सक्राइब कर लें। अब हम बात कर रहे हैं नोटिफिकेशन की। नोटिफिकेशन की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों नोटिफिकेशन जो है, क्योंकि ctet अगर कराता है परीक्षा दिसंबर में तो उसको भी कहीं ना कहीं अपनी तैयारी करने के लिए, यानी पेपर बनाने के लिए, सीबीटी परीक्षा कराने के लिए, एडमिट कार्ड जारी करने के लिए उसको भी 60 से 70 दिन चाहिए होते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि इसी सप्ताह यानी आने वाले टाइम में इसी सप्ताह में आपको एग्जाम फॉर्म देखने को मिल जाएंगे ऑनलाइन पोर्टल पर। लेकिन एक चीज तो क्लियर है कि एग्जाम फॉर्म तो भैया अभी आया नहीं है, लेकिन एग्जाम डेट तो आ गई है। एग्जाम डेट का मतलब है कि 10 से 20 के बीच में दिसंबर में आपका एग्जाम क्लियर है। केवल 80 से 85 दिन का समय है, आपके ऊपर निर्भर है आप नोट्स बना रहे हैं या नहीं बना रहे। प्लेलिस्ट में आपको जाना है, रोजाना सुबह 11 बजे क्लास, रोजाना सुबह दोस्तों 11 बजे क्लास, एक शाम को 5 बजे क्लास हम रखेंगे, एक आपकी मैराथन रहेगी 8 बजे, 3 क्लास रोज कराएंगे और 3 क्लास में जितना हम पढ़ा दें उतना ही आपको इनफ कर लेना है, पढ़ लेना है। और प्रीवियस ईयर पेपर भी बिल्कुल पूरी तरीके से फ्री कराने वाले हैं, कोई भी चार्जेस नहीं, क्योंकि हमारे लिए बच्चा, हर बच्चा समान है। हमने ना पैसा 2017 से लिया है, ना मैं आगे लूंगा। हर बहन हर भाई से बस इतना कहना चाहूंगा, नोट्स आज से मेंटेन करना शुरू कर दीजिए। नए बच्चे जितने भी हैं वो सभी अपने मित्रों को जोड़ें, सभी पुराने बच्चे अपने मित्रों को जोड़ें। आप सभी के सपनों को एक साकार करने के लिए हम दिशा दे रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी के माता-पिता को मेरा प्रणाम, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, क्योंकि आप जैसे लाल और आप जैसे वीर वीरांगनाओं को उन्होंने जन्म दिया है और उम्मीद करता हूं कि ये वीर वीरांगना ही हमारे भारत को बदलेंगे।